दोस्तों आपका medical guru-ji के एक fresh वीडियो में मेरा नाम है नीरव और ये वीडियो में हम बात करने वाले है Lifeline Express train के बारे में तो आसा रखता हूँ आपको एक वीडियो पसंद आएगा जीवन रिखा एक्सप्रेस लाइफ लाइफ लाइन एक्सप्रेस दोस्तो ये एक इंडियन ट्रेन है जो पिछले 25 सालों से ऐसी जगाओं पर मेडिकल ट्रेटमेंट्स प्रोवाइड कर रहे है जहां पर कोई भी हॉस्पिटल नहीं है दोस्तो आपने सई सुना पिछले 25 सालों से आप में से कुछ लोग ऐसे होगे जिन्होंने ये ट्रेन के बारे में सुना होगा कुछ लोग ऐसे होगे जिन्होंने ये ट्रेन के बारे में नहीं सुना होगा तो ये वीडियो में हम बात करने वाले है कि यह जो train है उसके अंदर कौन कौन से treatments available है जो train है उसके अंदर कौन कौन से departments है यह जो train है उसमें कौन कौन से medical equipment है तो सबसे पहले बात करता है treatments के बारे में दोस्तों यह train के अंदर orthopedic surgeries हो सकती है अब thermic surgeries हो सकती है plastic surgeries हो सकती है dental surgeries हो सकती है nutrition facilities भी यह train के अंदर available है normal diagnostic test जो है वो भी available है तो दोस्तों यह एक बहुत ही advanced train है पिछले 25 सालों से medical facilities प्रोवाइड कर रही है तो यह सारी बात हो गए treatments के बारे में अब बात करता है departments के बारे में दोस्तों यह train के अंदर 2 operation theaters है जिस पांच patients एक time में operate हो सकते है उसके बाद recovery room है जिसके अंदर six beds है तो एक साथ six patients जो है वहाँ पर accommodate कर सकते है उसके बाद एक central sterile department है अब दोस्तों यहां पर मैं गहना जाता हूं काफी सारी ऐसी चोटी hospitals है जहां पर CST department नहीं होता है अब CST department का काम यह है कि instrument को वो sterilize करते है ताकि वो reuse हो सके यह facility भी यह train के अंदर available है यह train के अंदर दो sterilizer machine available है जो एक heavy workload को भी handle कर सकते है उसके बाद दोस्तो normal obedience तो है ही उसके अलावा एक auditorium room है जहां पर health awareness programs होते है और उसके अलावा भी functions जहां पर होते है तो दोस्तों यह जो train है उसके अंदर यह सारे departments है अब बात करता है medical equipment के बारे में जब दोस्तों यह details में आपको दूंगा तो आप बहुत ही शौक हो जाओगे यह train के अंदर इतने medical equipment है जितने कोई minor hospital में होते ही नहीं है दोस्तों सबसे पहले बात करते है operation theater के बारे में operation theater के अंदर 5 operating tables है उसके अलावा operation theater light है फिर defibrillator, syringe pump, multiparam monitor, coterie machine, यह सारे equipment train में available है दोस्तों यह train के अंदर dragger company का, dragger company का anesthesia machine है dragger के anesthesia machine इतने महंगे आता है कि multi specialty या कोई बड़े hospital में भी dragger के anesthesia machine नहीं होते है उसके बात दोस्तों यह tube train है उसके अंदर Carl Zeiss company का microscope है for ophthalmic surgeries तो आप सोची कि यह कितनी advanced train है जिसके अंदर सारे बहुत ही अच्छी quality के machines है तो यह सारी बात होगी operation theater के बारे में अब बात करते है CS department के बारे वहाँ पे दो manual autoclave machine है actually यहाँ पे जो automatic machine आता हो बहुत ही बड़ा होता है इसलिए वहाँ पे दो manual sterilizer machine रखे गए है ताकि वह equipment को sterile कर सके उसके अरावा जैसे कि मैंने आपको पह अंदर x-ray machine भी available है x-ray diagnosis भी available है तो दोस्तों यह जो train उसके अंदर बहुत सारे medical equipment है आप ऐसा कह सकते हुए चलती फिरती hospital है इसके अंदर वो सारी चीज है जो एक prior level diagnostic and prior level treatment देने के लिए sufficient है दोस्तों मुझे पता है काफी सारे लोगों ने यह hospital के बारे में कुछ नहीं सु कर रही है वो भी ऐसी जगहों में जहां पर कोई भी hospital नहीं है लेकिन दोस्तों यह जो train है वो well equipped है जिसके अंदर बहुत अच्छे departments है बहुत अच्छी medical facilities है तो दोस्तों हमारे Indian railway की यह एक खासियत है जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं होता है ऐसा नहीं है दोस्तों क यह चीज मुझे भी 25 साल पहले से पता है जब मैंने biomedical engineering का course खतम किया जब मैं जब मैं job दून रहा था तब मैं इंट्रेलवे में biomedical का विक्यासी लेका तो मैं उस टाइम पर सर्च किया था मैंने कि क्यों biomedical engineer hire कर रहे तब मुझे पता चला कि Lifeline Express जो train है उसके अंदर इतने सार medical equipment है मैं वहाँ पर select तो नहीं हो सका लेकिन उसी टाइम पर मैंने यह train का research किया था और जब मैंने YouTube चैनल स्टाट की तो मुझे लगा कि यह टॉपिक पर मुझे definitely एक वीडियो बनाना ही चाहिए क्यों कि इंडिया ड्रेलवे उसके पास इतनी अच्छी facility है तो दोस्तों यह सारी चीज़ हो गई Lifeline Express के बारे में G1 रिखा Express के बारे में दोस्तों आसा रखता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया हुगा अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर से कीज़ेगा शेर कीज़े वीडियो को अपने friends के साथ family members के साथ ताकि वह भी सीख सके कि इंडिया में भी ऐसी कोई train है जिसके अंदर high-end medical facilities available है तो अभी शेर कीज़े वीडियो को WhatsApp पे Facebook पे अपने friends के साथ family members के साथ ताकि वह भी सीख सके कि यह train जो है वो इंडिया में ही है उसके अंदर कौन कौनसे facilities available है यह वीडियो का आप डाउनलोड भी कर सकते हो डाउनलोड करने के आप शेर कीज़े WhatsApp पे Facebook पे अपने friends के साथ दोस्तों ऐसे ही वीडियो दिखना जाते हो तो सब्सक्राइब कीज़े मेरी चैनल को और साथी दबाए बैल आइकन को तक कि आप कोई भी अप्रेट में स्नार करो तो ऐसे ही fresh content के साथ जली से ही आपसे मुलाकात होगी तब तक क झाल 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 झाल